राधे राधे। सतवाही अमावस्या के बेशकीमती फायदे। हिंदू धर्म में वैशाख अमावस्या बहुत खास मानी गई है। इस दिन सत्तू खाने और सत्तू का दान करने का बहुत अधिक महत्व है। इस वर्ष यह अमावस्या आठ और नौ मई को है। इस दिन चावल के आटे से बने सत्तू का विशेष दान किया जाता है, इसलिए इसे सतवाही अमावस्या भी कहा जाता है। वैशाख मास में गर्मी की भी अधिकता होती है। इस समय सत्तू खाना सेहत के लिए फ़ायदेमंद है। सत्तू का स्वाद ही नहीं बल्कि सेहत से जुड़े बेशकीमती फ़ायदे भी हैं। जानिए सत्तू के दस फ़ायदे। नंबर एक, गर्मी के दिनों में सत्तू का सेवन करना आपको गर्मी से, गर्मी के दुष्प्रभाव एवं लू की चपेट से बचाता है। सत्तू का प्रयोग करने में, करने से लू लगने का खतरा कम होता है, क्योंकि यह शरीर में ठंडक पैदा करता है। नंबर दो, अगर आपको बार बार भूख लगती है या फिर आप लंबे समय तक भूखे नहीं रह सकते तो सत्तू आपके लिए लाभदायक है। इसे खाने या फिर इसका शरबत पीने के बाद लंबे समय तक आपको भूख का एहसास नहीं होगा। नंबर तीन, सत्तू प्रोटीन का बढ़िया स्रोत है और यह पेट की गड़बड़ियों को भी ठीक करता है। इसे खाने से लीवर मजबूत होता है और एसिडिटी की समस्या दूर होती है और आसानी से पचने के कारण कब्जियत भी नहीं होती। नंबर चार, जौ और चने से बनाया गया सत्तू डायबिटीज़ में फ़ायदेमंद है। अगर आप डायबिटीज़ के मरीज़ हैं तो रोज़ाना इस सत्तू का प्रयोग आपके लिए फ़ायदेमंद है। इसे पानी में घोलकर शरबत के रूप में या फिर नमकीन बनाकर भी लिया जा सकता है। नंबर पाँच, शरीर में ऊर्जा की कमी होने पर सत्तू तुरंत ऊर्जा देने का कार्य करता है। यह कमजोरी को दूर कर आपको ऊर्जावान बनाए रखने में कारगर है। इससे कई तरह तरीके पो, तरीके के पोषक तत्व भी मौजूद होते हैं, जो पोषण देते हैं। नंबर छः, यह शरीर के जलन को शांत करता है। इसे पानी में घोलकर पीने से शरीर में पानी की कमी दूर होती है, साथ ही बहुत ज़्यादा प्यास नहीं लगती। नंबर सात, सत्तू का सेवन गले के रोग, उल्टी, आँखों के रोग, कई अन्य रोगों से, रोगों में फ़ायदेमंद होता है। नंबर आठ, इसमें मौजूद प्रोटीन मांसपेशियों को मजबूती प्रदान करता है। नंबर नौ, मोटापे से परेशान लोगों के लिए सत्तू एक रामबाण उपाय है, जो जौ से बना सत्तू प्रतिदिन खाने से पाचन तंत्र भी सुचारू रूप से कार्य करता है और मोटापा कम होकर आप छरछरी काया पा सकते हैं। नंबर दस, ब्लड प्रे, ब्लड प्रेशर के मरीजों के लिए सत्तू का सेवन काफ़ी लाभदायक होता है। इसके लिए सत्तू में नींबू, नमक, जीरा और पानी मिलाकर सेवन करना चाहिए। अगर आपको ये उपयोग अच्छे लगे हों तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। राधे राधे।